नेपाल आयल निगबले पन्रजिनको अबदीमा दोस्रो पटक पेट्रूलियम पदार्थमा फेरी मुल्ले बढ़ायको छा। बड़ेको मुल्ले बाट थक पीडामा पर्ने कुरालाई नकार न सकिन्ना। व्यापार बेवसाय थक पभायर नाजुक अबस्थामा पुगेका नागरिक माथी थक मुल्ले थक पर्नुले पीडाको घाउमा मलंपट्टी गर्नुको शाटो नुन्चुक छरकीनु शराप भयक जब पेट्रोलियम पदार्थमा मुल्ले बड़ थक तेसको असर आम उपभग्य बजार मा समेथ पर्ने गर्द छा। व्रिद्धी भयको धुआनी खर्चको मार मा सोजै उपभभग्ता पर्चन। इई उपभभग्ता को भनाईले पनी उप्त कुरालाई प्रस्ट्याउं इई उपभग्ता को भनाई जस्ताई पेट्रोलियम पदार्थमा मुल्ले बढ़ना साथाई बजार मा हरेक उपभग्य सामान को अश्वा भाविक रुपमा मुल्ले बढ़न थाल छा और थात ब्यापारी हरुले आफुखुशी मुल्ले बढ़ाउन थाल छन। एशको प्रभभभभ बिशेसकरी एताय छेत्रमा पर्द छ उपभग्ता पेट्रोलिय बढ़ना बाजिगर न चुक जाई न। बर्चेनी आपना कर्मचारी लाई करोड़ा रुपाया बोनस्रा भत्ता छुट्ट्याउन शकने निगम महंगी को मारमा परेका उपभग्ता लाई केही राहात दीन सक जाई न। एती बेला देशमा सरकारै न भाईको महसुस गरी रहेको ई उपभग्ता बताओ छन। यो समये आम उपभग्ता लाई रहात दीनो सरकार को करतब्बे हो। तर रहात दीनोत कता हो कता उल्टाई उपभग्ता को धार से किने गरी पंद्र दिनकाई अबदिमा पेट्रोलियम पदार्थको भाव बढ़ाउनों खत्तिको नियाय चित विशाय होता। ओमकार के लिवी जनका लागी के मेरा मा बिसाल प्या कुरेल का साथ सांतालम साल कार्ट मंदो।